तो डियर स्टूडेंट्स, आज जो हमारा लेक्चर है वो है metal non metal और metalloid. तो पहले एक मैं लेक्चर स्टार्ट करने से पहले बात बता दूं कि मैं पहले लेक्चर में लाइट लाइट कर रहा था, तो लाइट से मेरा मतलब इलेक्ट्रिसिटी था, बिजली। तो प्लीज़ कंफ्यूज मत होना। तो चलें स्टार्ट करते हैं लेक्चर। तो जो ये मेटल्स होते हैं वो सॉलिड मटेरियल होते हैं, सख्त होते हैं, ओके। तो टिपिकली ज़्यादातर ये हार्ड होते हैं और शाइनी होते हैं, चमकदार। मेलिएबल मीन्स इन्हें हम हैमर की हेल्प से डिफरेंट शेप्स में चेंज कर सकते हैं मेटल्स को। जैसे कि हम जेवरात बनाते हैं गोल्ड से, तो मेलिएबल का मतलब है लचकदार। उसके बाद है फ्यूजेबल। तो एक metalloid है टिन, ओके। तो टिन है एक metalloid, उसकी उसका मेल्टिंग पॉइंट मतलब कि वो मेल्ट होता है 332 सेल्सियस। तो जिन मेटल का मेल्टिंग पॉइंट इस टिन से कम है तो वो फ्यूजेबल मेटल्स कहलाते हैं। उसके बाद है डक्टाइल। तो डक्टाइल डक्टाइल का मतलब है कि तार पजीर। तो तार पजीर मतलब कि उन्हें हम वायर्स में चेंज कर सकते हैं। तो हम मेटल्स की वायर यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिसिटी में। और उसके बाद है कि ये गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी और जो थर्मल है, ओके, गर्मी गर्मी और बिजली के ये गुड कंडक्टर हैं। तो हम फॉर एग्जांपल एक रोड ले लें, उसके एक पोल को हम हीट देंगे तो हमें यहाँ पे भी फील होगी। तो इसी तरह हम इन्हें वायर्स के तौर यूज़ करते हैं क्योंकि ये लाइट इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर हैं, ओके। तो उसके बाद है नॉन मेटल्स। तो नॉन मेटल्स ऐसे एलिमेंट हैं जिनकी मेटल की तरह कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है, ओके। तो वो एबिलिटी नहीं रखते हीट को कंडक्ट करने के, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करने की एबिलिटी नहीं रखते। वो लस्टर नहीं होते, मीन्स चमकदार नहीं होते, लचकदार भी नहीं होते। तो एक एग्जाम्पल है नॉन मेटल का, वो है कार्बन, ओके। तो उसके बाद है metalloid. तो metalloid एक ऐसा एलिमेंट होता है जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल की तौर पर दिए गए हैं आर्सेनिक, एंटीमनी और टिन, ओके। तो इनकी प्रॉपर्टीज़ जो हैं मेटल और नॉन मेटल के बीच वाली हैं, इंटरमीडिएट हैं, ओके। ये दोनों इनकी प्रॉपर्टीज़ मतलब कि ये मेटल की प्रॉपर्टीज़ भी रखते हैं, नॉन मेटल की प्रॉपर्टीज़ भी रखते हैं, इसलिए इन्हें metalloid कहते हैं, ओके। तो उसके बाद है जो ये सेमी कंडक्टर होते हैं लाइट के, ओके, मतलब कि नीम कंडक्टर होते हैं, लाइट को कुछ कम कंडक्ट करते हैं, ओके। तो आज का लेक्चर यहीं तक है, अल्लाह हाफिज़।